हेलो गाइस, नमस्कार। आज हम लोग पढ़ेंगे class 10th के NCERT बुक के अध्याय एक, जिसमें हम लोगों को पढ़ना है वास्तविक संख्याओं के बारे में। तो हम आज आपको वास्तविक संख्याओं के बारे में बताने जा रहे हैं class 10th के लिए। लेकिन सबसे पहले class 10th को पढ़ने से पहले हम लोग इसके बारे में जो बेसिक नॉलेज है, जो हम लोग क्लास नाइन्थ में पढ़ के आए हैं, उसको थोड़ा सा फिर से देख लेते हैं। और जहाँ भी ज़रूरत पड़ेगी मैं आपको इसकी बेसिक जानकारियाँ देता रहूँगा आगे के वीडियो में। तो आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। और इसमें वास्तविक संख्या में सबसे पहले प्राकृत संख्या। तो प्राकृत संख्या के बारे में हम लोग सब परिचित हैं। सबसे पहले जब भी एक छोटे बच्चे को हम लोग सिखाते हैं कि गिनो, गिनती गिनो, वन टू थ्री फोर या एक दो तीन चार, तो जो चीज़ हम लोग सबसे पहले बच्चे को सिखाते हैं वही प्राकृत संख्या है। अर्थात गिनती की संख्या को हम लोग प्राकृत संख्या कहते हैं और इसको अंग्रेजी में नेचुरल नंबर्स भी कहते हैं। इसका अंग्रेजी में नाम है नेचुरल नंबर्स। सबसे छोटी प्राकृत संख्या हम लोग यहाँ देख रहे हैं कि सबसे पहले हम लोग गिनना जहाँ से भी स्टार्ट करते हैं तो वो एक होता है, अर्थात सबसे छोटी प्राकृत संख्या एक होती है। लेकिन सबसे बड़ी की अगर बात की जाए सबसे बड़ी प्राकृत संख्या क्या है तो वो अज्ञात होती है। इसके बारे में हम लोग नहीं बता सकते कि वो क्या होती है, अज्ञात होती है या फिर अनंत होती है। अब प्राकृत संख्या को इसके अंग्रेजी नाम के पहले अक्षर द्वारा सूचित किया जाता है। प्राकृत संख्या को एन द्वारा सूचित करते हैं, अर्थात N equal to one two three four. अब इसके बाद हम लोग देखते हैं जब आगे की क्लास में जाते हैं तो हम लोगों को शून्य पढ़ने को मिलता है। एक शून्य, शून्य एक ऐसी संख्या है जो न तो धनात्मक होती है और न ही ऋणात्मक होती है। और शून्य का खोज भारत ने ही किया था, और जब शून्य का खोज हुआ तो संख्याओं में एक क्रांति आ गई, उनमें एक बहुत बड़ा बदलाव आया। यहाँ शून्य का कोई भी मान नहीं होता है। जहाँ भी संख्या शून्य रहती है तो वहाँ उसका कोई मान नहीं होता है। लेकिन यदि यह किसी अंक के पीछे और आगे, इसमें ध्यान देना है कि अगर ये पीछे लगे तो इसका कोई वैल्यू नहीं है, और लेकिन यहीं जब अंक के आगे लगे तो इसका सॉरी ये अंक के पीछे लगे तो इसका कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन ये अंक के आगे लगे तो इसका वैल्यू जो है दस गुना बढ़ जाता है।
तो शून्य के बाद हम लोग कहते हैं पूर्ण संख्या। तो प्राकृत संख्या में यदि हम लोग शून्य को शामिल कर देते हैं, अर्थात ये जो वन, टू, थ्री, फोर प्राकृत संख्या है और इसमें हम लोग शून्य को शामिल कर दें, शून्य को शामिल कर देते हैं, अर्थात प्राकृत संख्या में शून्य को शामिल कर दें या मिला दें तो संख्या पूर्ण संख्या कहलाती है। पूर्ण संख्या को अंग्रेजी में होल नंबर्स कहा जाता है और इसका जो पहला अक्षर डब्ल्यू है इसको इसी अक्षर द्वारा सूचित किया जाता है, अर्थात पूर्ण संख्या को डब्ल्यू द्वारा सूचित किया जाता है, जहाँ पर डब्ल्यू बराबर आपका zero one two three four है। यहाँ सबसे छोटी पूर्ण संख्या इक्वल टू हम लोग देख रहे हैं कि इसमें ज़ीरो है। इस संग्रह में सबसे छोटी पूर्ण संख्या ज़ीरो है, लेकिन अगर सबसे बड़ी संख्या के बारे में बात करें हम लोग फिर से, तो ये या तो अज्ञात है या फिर अनंत है। चलिए धनात्मक संख्या, हम लोग आगे चलेंगे तो हम लोगों को धनात्मक संख्या भी पढ़ने को मिलती है। तो धनात्मक संख्या कोई अलग से संख्या नहीं है, हम लोग प्राकृत संख्या को ही धनात्मक संख्या कहते हैं। अर्थात जिस संख्या के आगे प्लस का चिन्ह लगा हो या कोई चिन्ह न लगा हो, जिस संख्या के आगे या तो प्लस का चिन्ह लगा हो या प्लस का चिन्ह नहीं लगा हो, अर्थात इसके आगे कोई भी चिन्ह नहीं लगा हो या फिर प्लस का चिन्ह लगा हो तो उसे हम लोग धनात्मक संख्या कहते हैं। ऋणात्मक संख्या तो जिन संख्याओं के आगे माइनस या घटाव का चिन्ह लगा हो उसे ऋणात्मक संख्या कहते हैं, जैसे minus two, minus three, minus चार, माइनस पाँच, अर्थात minus two, minus three, minus four, minus five E T C. अब यहाँ पर देखना है कि हम लोग उधर देखें शून्य, यहाँ धनात्मक संख्या, यहाँ ऋणात्मक संख्या, तो एक पूर्णांक संख्या होती है। तो पूर्णांक संख्या को हम लोग अंग्रेजी में इंटीजर्स कहते हैं। और जो संख्या धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य को मिलाने से प्राप्त हो उसे पूर्णांक संख्या कहा जाता है। या हम लोग इससे पहले पढ़े कि शून्य और प्राकृत संख्या को मिलाने पर पूर्ण संख्या बनता है, और इसी पूर्ण संख्या में ऋणात्मक संख्या को अगर हम लोग शामिल कर दें तो इसके संग्रह को हम लोग पूर्णांक संख्या कहते हैं। इसका अंग्रेजी नाम इंटीजर्स होता है, इसलिए इसको हम लोग आई द्वारा भी सूचित करते हैं, जैसे minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four. तो इसमें सबसे छोटी पूर्णांक संख्या जो है, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ये दोनों तरफ से अनंत है, इधर भी अनंत है और इधर भी अनंत है, अर्थात सबसे छोटी जो है पूर्ण संख्या वो भी अज्ञात या अनंत है, और सबसे बड़ी पूर्णांक संख्या वो भी अज्ञात या अनंत है।
अगर पूर्णांक संख्या को हम लोग आई अथवा जेड द्वारा सूचित करते हैं, जहाँ पे जेड इक्वल टू आई या z equal to minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four होता है। जेड जो शब्द है, ये जर्मन भाषा के जेहलिन से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है गिनना। अर्थात पूर्णांक को हम लोग आई इंटीजर्स या जेड जेहलिन से भी दर्शा सकते हैं। अब चलिए पूर्णांक संख्या, पूर्णांक के बाद परिमेय संख्या, रेशनल नंबर्स, जो हम लोग नाइन्थ क्लास में बहुत ज़्यादा पढ़े थे रेशनल नंबर्स के बारे में। तो जो संख्या p बटा q के रूप में लिखा जा सके या जिसका दशमलव प्रसार शांत या अशांत आवर्ती हो, उसी को हम लोग परिमेय संख्या कहते हैं। जहाँ पे p बटा q जो है उसमें p तथा q दोनों पूर्णांक हों और q जो हो जीरो के बराबर नहीं हो, q not equal to zero, इसे जो है q द्वारा सूचित किया जाता है। तो q बराबर वन बाई थ्री, जैसे में two by five, minus one by two E T C. अब इसमें एक शब्द है शांत या अशांत आवर्ती, इसके बारे में हम आपको को अगले आगे के वीडियो में बताएंगे। आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा, हम आपको उसके बारे में आगे के वीडियो में बताएंगे। अब हम देखते हैं अपरिमेय संख्या। तो यहाँ अपरिमेय संख्या देखने से पहले थोड़ा सा एक बार और नज़र डाल लेते हैं परिमेय संख्या पर। यहाँ पर नोट कि सभी पूर्णांक परिमेय संख्या है, अर्थात जितनी भी संख्याएं पूर्णांक के रूप में हो, अर्थात हम लोग पढ़े हैं पूर्णांक के रूप में minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, dot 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 अनंत तक, अर्थात ये जितनी भी संख्याएं हैं सारी की सारी संख्याएं परिमेय संख्या है। दूसरा चीज़ है कि परिमेय संख्या का जो हर है वो हमेशा धनात्मक होता है। यानी अगर हम लोग किसी भी संख्या को p बटा q के रूप में लिखें, जहाँ पे p बटा q जो है अंश बटा हर होता है, तो यहाँ पर जो इसका हर है नीचे वाली संख्या वो हमेशा प्लस में होगी, धनात्मक होगी। इसको आप कभी भी गलती से भी ऋणात्मक नहीं लिखिएगा। जब भी आपको माइनस का चिन्ह लगाना होगा तो वो ऊपर लगाइएगा, ये ऊपर लगेगा। चलिए अब अपरिमेय संख्या इरेशनल नंबर्स, तो जो संख्या p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सके या जिसका दशमलव प्रसार अशांत अनावर्ती हो उसे अपरिमेय संख्या कहते हैं। जैसे स्क्वायर रूट की जितनी संख्याएँ होती है, जिसका कोई मतलब जिसका जो वर्गमूल है वो एक पूर्ण संख्या न हो। स्क्वायर रूट की सभी संख्याएँ जिनका वर्गमूल जो है एक पूर्ण संख्या न हो, जैसे मान लीजिए रूट दो, यहाँ पे दो जो है एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, अतः इसका वर्गमूल एक पूर्ण संख्या नहीं होगा। सॉरी, यहाँ पे पूर्णांक संख्या होगा। स्क्वायर रूट की सभी संख्याएँ जिनका वर्गमूल एक पूर्णांक संख्या न हो, अर्थात यहाँ पे रूट दो, चूंकि रूट ये दो जो है एक पूर्ण वर्ग नहीं है, पूर्ण वर्ग नहीं है, अतः इसका जो वर्गमूल होगा वो एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं निकलेगा। अतः रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। साथ ही उसी तरह से root three, root five E T C जो है आपका अपरिमेय संख्या है। यहाँ पाई भी एक अपरिमेय संख्या है, जिसके बारे में हम लोग फिर से पढ़ेंगे आगे। इसको सत्रह सौ ईस्वी में सत्रह सौ ईस्वी में लेम्बर्ट तथा लेजांड्रे ने सिद्ध किया कि पाई एक अपरिमेय संख्या है। इसको सत्रह सौ ईस्वी में लेम्बर्ट तथा लेजांड्रे दो गणितज्ञ थे जिनके द्वारा सिद्ध किया गया कि पाई एक अपरिमेय संख्या है। लेकिन हम लोग पढ़ते हैं कि पाई बराबर बाईस बटा सात या तीन दशमलव एक चार, तो यहाँ पे पाई एक परिमेय संख्या के रूप में दर्शाया जाता है। चूंकि बाईस बटा सात एक परिमेय संख्या होता है और तीन दशमलव एक चार भी एक परिमेय संख्या होता है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि जो ये तीन दशमलव एक चार और बाईस बटा सात है वो पाई का अप्रोक्सीमेट मान है, लगभग। तो लगभग मान जो है ये बाईस बटा सात ये परिमेय संख्या होता है और तीन दशमलव एक चार भी एक परिमेय संख्या होता है। लेकिन पाई का अगर हम लोग ओरिजिनल वैल्यू निकालें तो ये एक परिमेय संख्या नहीं बल्कि अपरिमेय संख्या होता है, क्योंकि पाई का जो दशमलव प्रसार होता है वो अशांत अनावर्ती होता है। तो हम आप लोगों को आगे के वीडियो में बताएंगे कि शांत और अशांत, शांत आवर्त, अशांत आवर्ती और अशांत अनावर्ती क्या है। तो पाई का दशमलव प्रसार अशांत अनावर्ती होता है और लॉगरिथम का प्रयोग करके पाई का मान बहुत ही दशमलव के बाद बहुत सारे स्थानों तक ज्ञात किया जा चुका है। तब चलते हैं वास्तविक संख्या, रियल नंबर। तो यहाँ पे परिमेय संख्या जिसके बारे में हम लोग पढ़े और अपरिमेय संख्या, दोनों संख्याओं के संग्रह को वास्तविक संख्या कहते हैं और इसे आर द्वारा सूचित किया जाता है। तो दोस्तों ये था वास्तविक संख्या के बारे में जानकारी, जिसमें वास्तविक संख्या में कौन-कौन सी संख्याएं होती है, और किसका कैसा रूप होता है उसके बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.